दोस्तो मैं कांस्टेबल जी सिंग सेंटर रजर प्रिस पोर्स का जवान हूँ मैं आप लोगों के जरिये हमारे देश के प्रतान मंतरी स्रीमान निये नरंद मोदी जी तक एक संदेश पहुचाना चाहता हूँ जिसमें मुझे पूरा भरोसा है कि आप लोग मेरा सयोग करेंगे तो मेरा कहना यह है कि हम लोग CRP वाले इस देश के अंदर ऐसी कौन थी डूटी है जो नहीं करते लोग सभा चुनाब, राज्य सभा चुनाब यहां तक की छोटे मोटे ग्राम पंचाद के चुनाब वह में हम डूटी करते हैं इसके इलाबा BIP सुकरटी, BBIP सुकरटी, संसत भवन, एरपोर्ट, मंदिर, मस्जित, कुर्दवारे कोई भी ऐसी जगए नहीं जहां पर सेंटर रेजर पलेफोर्ट के जवान अपना योगदान ना देते हूं इतना सब कुछ करने के बावजूद भी, भारतिय आर्मी और CRP और बाकी भी अर्सेनिक वलों के बीच में फैसलेटियों में इतना अंतर है, इतना अंतर है कि आप लोग सुनोगे तो हिरान रहे जाओए सबसे पड़ी बात माननी है, मोदी जी से मैं कहना चाहूँगा कि हमारे देश के अंदर ना जाने कितने ही सरकारी स्कूल और कॉलेज हैं जिनके अंदर बैटे टीचरों को आप पचास-पचास-चाथ हैर रुपय महीने की पे दे रहे हो और उसमें साल में ना यानि कितने दिन हरते वहार वो लोग घर में रहते हैं, घर में मनाते हैं हमारे इस दुख को समझने वाला कोई नहीं है दोस्तों कि हम लोग इसके हगदार नहीं है इतनी डूटियां करने के पावजूर भी तो दोस्तों आर्मी को पैंसन भी है हम लोग की पैंसन थी वो भी बंद हो गई बीस साल बाद हमनों की छोड़ कर जाएंगे, तो क्या करेंगे, एक सर्विसमेन का कोटा भी हमको नहीं, कैंटीन की सुवदा हमको नहीं, मेडिकल की फैसलेटी हमको नहीं डूटी, डूटी सबसे ज़्यादा हमारी, आर्मी को जितनी फैसलेट मिलती है, हमें उससे कोई इतराई नहीं, मिलनी चाहिए, लेकिन हमारे साथ नहीं भेदबाब क्यों, हमको भी तो मिलनी चाहिए, दोस्तों, मेरी स्पास से आप लोग सहमत हो, तो इस वीडियो को जित